तो स्वागत है दोस्तों आपका हमारी CADPower tutorial सीरीज के अंदर। मैं हूं प्रदीप सांगवान फ्रॉम DesignSense. तो चलिए सीखते हैं आज इस वीडियो के अंदर CADPower की एक और धमाकेदार कमांड जो कि है C P underscore P L stat command. तो इस कमांड का यूज़ हम बेसिकली किसी भी polyline शेप की अगर हमें फुल स्टेटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए, उसकी अगर हमें टेबल अगर क्रिएट करनी है तो हम यहाँ पर C P underscore P L stat command का यूज़ कर सकते हैं। तो इस कमांड को यूज़ करने के लिए मैंने यहाँ पर ये ड्राइंग ओपन कर रखी है जिसके अंदर हमारे पास यहाँ पर दो polyline शेप्स हैं। तो इस कमांड को अप्लाई करने के लिए हमारे पास यहाँ पर तीन मेथड है। सबसे पहला मेथड है, यहाँ पर हम CADPower मेन्यू बार के अंदर जाएंगे, इसके अंदर हम polyline टूल के अंदर जाके इंक्वायरी के अंदर जाएंगे और इंक्वायरी के अंदर हमारे पास यहाँ पर सबसे पहले कमांड आती है, तो हम यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये कमांड हमारी अप्लाई हो जाएगी। उसके अलावा हम रिबन बार के अंदर यहाँ पर CADPower टैब के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे पास polyline टूल पैनल के अंदर यहाँ पर ये हमारी कमांड होती है सबसे पहले नंबर के ऊपर कंप्यूट डिटेल्स polyline statistics. तो हम यहाँ से भी इस कमांड का यूज़ कर सकते हैं। और उसके अलावा हमारे पास इसकी शॉर्टकट कमांड होती है C P underscore P L underscore stat S T A T, enter करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास display polyline statistics window open हो जाएगी। तो इसके अंदर आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। तो सबसे पहला जो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर ये है कि अगर हमें इसकी जो टेबल है उसकी अगर हमें CSV फाइल भी अगर क्रिएट करनी है एक्सेल के लिए तो हम यहाँ पर इस ऑप्शन को ऑन करेंगे। उसके बाद में हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन आता है टेबल टाइप। तो यहाँ पर हमारे पास टेबल टाइप के अंदर टेक्स्ट टाइप दे रखी है और टेबल ऑब्जेक्ट दे रखे हैं। टेबल ऑब्जेक्ट के अंदर हमारे पास यहाँ पर टेबल टेबल फॉर्मेट के साथ में क्रिएट होगी और टेक्स्ट के अंदर हमारे पास यहाँ पर टेबल विदाउट फॉर्मेट के साथ में सिंपल टेक्स्ट फॉर्मेट के अंदर टेबल क्रिएट हो जाएगी। तो हम यहाँ पर टेबल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट रखेंगे। अब उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर टेबल टेक्स्ट हाइट। तो यहाँ पर इस वैल्यू को चेंज करने की जरूरत नहीं है क्योंकि टेबल ऑब्जेक्ट जब हम सेलेक्ट करते हैं तो ये ऑटोमेटिक टेबल स्टाइल के अंदर प्रॉपर्टी डिफाइन है, ये ऑटोमेटिकली उनको पिक कर लेगा। अगर आप यहाँ पर ये ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तब आप यहाँ पर टेबल टेक्स्ट हाइट को चेंज कर सकते हो। उसके बाद में हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन आ रहे हैं सिलेक्शन मोड, सिंगल और मल्टीपल। तो अगर हमें यहाँ पर सिंगल polyline सेलेक्ट करनी है तो हम यहाँ पर सिंगल को सेलेक्ट रखेंगे, अदरवाइज हम यहाँ पर मल्टीपल के ऊपर क्लिक करते हैं और उसके बाद में हम यहाँ पर ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। फिर ये हमसे पूछेगा सिलेक्ट एंटिटीज़, तो हम यहाँ पर इन दोनों पॉलीलाइंस को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे या एंटर करेंगे तो यहाँ पर ये हमारी प्रॉम्प्ट हिस्ट्री ओपन हो जाएगी। इसके अंदर आप यहाँ पर polyline से रिलेटेड सारी डिटेल्स देख सकते हो। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट ये हमसे पूछ रहा है pick start point of the table, कि आपको जहाँ पर टेबल प्लेस करनी है वहाँ पर वो पॉइंट सेलेक्ट कीजिए। तो हम यहाँ पर इसको क्लोज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ये क्लिक कर लेता हूँ। तो आप देख रहे होगे अभी यहाँ पर टेबल का जो साइज़ है बहुत ज़्यादा छोटा है, तो हम यहाँ पर इसका स्केल फैक्टर इंक्रीज कर लेंगे। यहाँ पर मैं इसका स्केल फैक्टर दे देता हूँ ट्वेंटी, एंटर करेंगे उसके बाद यहाँ पर ये प्रॉम्प्ट विंडो दोबारा ओपन हो जाएगी। अब उसके बाद ये हमसे polyline इन्फो प्लेस करने के लिए पूछ रहा है, तो हम यहाँ पर polyline की इन्फो यहाँ पर प्लेस कर देते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये polyline की इन्फो आ गई सारी की सारी। तो यहाँ पर ये हमारी दो टेबल क्रिएट हुई है। एक टेबल के अंदर आप देख रहे होगे नंबर ऑफ वर्टेक्सेस बहुत कम है और एक के अंदर बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये जो हमारी दो शेप है इसके अंदर यहाँ पर नंबर ऑफ वर्टेक्सेस कम है और यहाँ पर जो हमारे पास येलो कलर के अंदर जो हमारी polyline शेप है इसके अंदर नंबर ऑफ वर्टेक्सेस ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये जो येलो polyline है इसके लिए जो हमारी टेबल क्रिएट हुई है वो हमारी यहाँ पर ये, और जो हमारी यहाँ पर ग्रीन के अंदर जो polyline शेप है उसकी यहाँ पर टेबल क्रिएट हुई है ये यहाँ पर। तो इसके अंदर हमें यहाँ पर वर्टेक्सेस नंबर दे रखे हैं और उसके अलावा हमें यहाँ पर इनकी वर्टेक्सेस की X Y Z coordinate value दे रखी है, यहाँ पर segment लेंथ दे रखी है, यहाँ पर हमें रेडियस दे रखी है, उसके अलावा यहाँ पर ये angle दे रखा है, डायरेक्शन दे रखी है, एस टी का मतलब स्ट्रेट डायरेक्शन, सी डब्ल्यू का मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अगर यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन रहेगी तो यहाँ पर सी सी डब्ल्यू मिलेगा काउंटर क्लॉकवाइज। उसके अलावा यहाँ पर ये डायरेक्शन दे रखी है बेरिंग की। तो इस तरह से polyline की ये फुल डिटेल्स दे रखी है यहाँ पर। इसी तरह यहाँ पर जो हमारी दूसरी polyline शेप है उसकी यहाँ पर आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। उसके अलावा यहाँ पर ये polyline प्रॉपर्टी दे रखी है जिसके अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमें नंबर ऑफ वर्टेक्सेस दिए हुए हैं, लॉन्गेस्ट segment in polyline दे रखा है, शॉर्टेस्ट segment in polyline. तो ये सभी की सभी डिटेल्स यहाँ पर हमें डिफाइन कर रखी है। तो इस तरह से हम यहाँ पर ये C P underscore P L stat command का यूज़ करते हैं। I hope आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई होगी। एंड दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और उन्हें अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Okay friends, thank you so much. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।